Hey everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ अदरक लहसुन के पेस्ट को लंबे समय तक कैसे स्टोर करके रख सकते हैं। आप इसे एक बार बनाएं और महीनों तक इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे लहसुन लिया है और अदरक लिया है, दोनों को मैंने छील लिया है। आप चाहे तो सेम क्वांटिटी में ले सकते हैं, जितना आपने लहसुन लिया है उतना अदरक भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा अदरक का अमाउंट कम रखा है और यहाँ पे मैं दो लाल मिर्च डाल रही हूँ, जिससे कि आप सब्जी में बच्चों के लिए बना रहे हो तो मिर्च ना भी डाले तो हल्का तीखापन आ जाएगा। अब इसे हम सबसे पहले ग्राइंड कर लेंगे। आप यहाँ देख पा रहे हो मैंने सारा लहसुन अदरक को जार में डाल दिया है। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है इसमें कि आप इसे ग्राइंड करने के वक्त एक भी पानी ना डालें। मैंने एक बार इसे हल्का सा ग्राइंड कर लिया, आप देख सकते हो यहाँ पे। और इस तरह से आप उसे चम्मच से एक बार मिक्स कर ले, क्योंकि बिना पानी का इसे हमें पीसना है। मैं यहाँ पे दो छोटी चम्मच तेल डाल रही हूँ। आप पानी का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, अगर आपने पानी डाल दिया तो आपका लहसुन ख़राब हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे आप पानी की जगह पे तेल का इस्तेमाल करें। आप देख पा रहे हो ये पूरे अच्छी तरह से पेस्ट नहीं हुआ है। मैं इसे एक बार मिक्सर में और चला लूँगी। मिक्सर में चलाने के बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये एकदम अच्छा सा पेस्ट बनकर रेडी है। इस तरह से आपको स्मूथ सा पेस्ट बनाकर इसका रेडी कर लेना है। अब इसे हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। अब इसे बर्तन में निकालने के बाद हम इसमें तेल डालेंगे। मैंने यहाँ पे तीन चम्मच तेल का इस्तेमाल किया है और मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल यूज किया। आप चाहे तो सरसों तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे वन फोर चम्मच हल्दी डाल दें और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले। मैं इसे एक हफ्ते के लिए बना रही हूँ, इसलिए इसमें मैंने नमक ऐड नहीं किया। अगर आप और अगर आप इसे पंद्रह दिन से लेके एक महीने तक इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप इसमें आधा चम्मच नमक डालकर अच्छी तरह से मिला लें और इसे एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं, क्योंकि नमक प्रिजर्वेटिव का काम करता है। अगर आपको इसे पंद्रह दिन से लेके एक महीने तक के लिए स्टोर करना हो तो आप नमक ज़रूर ऐड कर ले और ध्यान रखिए इसे आप एयर टाइट कंटेनर में डालकर ही आप इसे फ्रिज में रखें। मैंने यहाँ पे ग्लास का जार का इस्तेमाल किया। अगर आपके पास ग्लास का जार हो तो आप उसे इस्तेमाल करें और इसे बंद करके आप फ्रिज में रख दें। उसके बाद आपको जब भी चाहिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप एक बार बनाएं और इसे महीनों तक यूज कर सकते हैं। अगर ये सिंपल से टिप्स आपको पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ जरूर शेयर करें। Thank you for watching.